नमस्कार दोस्तो आपका स्वागत है दोस्तो हमारे हाथ हमारे सिरीर का महतोपुर्ण अंग हैं हमारे हाथों की उंगलियों के नाखून जीवन शक्ति, प्राण उर्जा और तरंगों का उदगम स्थान होते हैं हमारे नाखून हमारी सक्ति का अतुले बंडार भी होते हैं हम ये भी कह सकते हैं कि नाखून व्यक्ति के भीतर जांकने की खिड़कियां होते हैं नाखून मनुश्य के पैदा होने से लेकर मुरित्तु तक साथ निवाते हैं ये हमारे सच्चे मित्र हैं समय समय पर हमारे नखोनों में कहीं तरह के बदलाव होती रहती हैं हमारे नखोनों का बदलता रंग उन पर बनी आकर्तियां और उनकी बनावट ये बदलाव हमें कहीं तरह के संकेत देता है कई बड़ी बिमारियों के आने की चेतावनी भी हमें हमारे नखुनों से मिल सकती है कई लोगों का तो ये मानना है कि हमारे नखुन हमें मृत्तु के आने की पूर्व सूचना तक देती है तो आज इस वीडियो में हम नाखून से मिलने वाली कुछ ऐसे ही संकेतों के बारे में बात करेंगे दोस्तो नाखूनों से हमें पता चलता है कि आपकी बिमारी कितनी पुरानी है अगर नाखून की जड़ में खराबी है तो समश्या नई नई है नाखून के सीरे पर खराबी है तो बिमारी पुरानी है और अगर नाखून के मध्धे में खराबी है तो बिमारी पांच या छे महिने ही पुरानी है नाखूनों के रंग की अगर बात करें तो गुलाबी या फिर मूंगे रंग के चमकेले नाखून उदार प्रवरिती, स्वास्ते वरिती और आत्मिक शक्ति का परीचे देते हैं सफेद रंग के नखून हमारे स्रीर में रक्त की कमी को दर्शाते हैं ऐसे नखूनों से रक्त संचार समंदी रोगों का खत्रा बना रहता है ऐसे व्यक्ति को एनेमिया की समर्शा भी हो सकती है पीले रंग के नखून रक्त की कमी और जिगर की कमजोरी यानि की लीवर की बिमारी को दर्शाते हैं ऐसे नखून हमें पीलिया रोग की सूचना देते हैं और इसमें हमारे नखूनों के साथ साथ हमारी आँखें और हमारी हथेली भी पीली होने लगती है। नीले रंग के नखूनों के अगर हम बात करें तो नीले नखून हमें रक्त में ऑक्सीजन की कमें और कार्बन की अधिकता को बताते हैं। ऐसे नखून हमें हरीदे समंदी बिमारियों का संकेत देते हैं। हरीदे में वालव का खराब होना या फिर हरीदे में सुराख होना नीले नखूनों से अंदाजा लगाया जा सकता है। काले नखून हमें रक्त के दुशित होने का संकेत देते हैं। हमारे नखोनों पर कई तरह के दब्बे और धारियां, मानसिक तनाव और सरीरिक दुरूबलता को और फेपडों की कई बीमारियों को दर्शाती हैं। इतना ही नहीं, कई अनुभवी व्यक्ति तो नखोन के सफेद बिंदूओं को गिन कर मुरित्तु की पूर्व जानकारी का भी अंदाजा लगा लेती हैं। दोस्तो नखोनों पर दूदिया रंग के अर्ध चंद्रों का उबरना रक्त संचार को दर्शाता है। इनका ना होना हरीदे की दुरूबलता, कम कारिय शमता और दोश पूर्ण रक्त संचार को दर्शाता है। ज़्यादा बड़े अर्ध चंद्र हमारे हार्मोन इंबैलेंस और थाइरोड हाई बीपी जैसी बीमारियों को दर्शाती हैं। समाने से चोटे नाखून वालों में आnt, रक्त, पैर और कमर दर्ध जैसी शिकायत हो सकती है और इसके विपरीत वाले नाखूनों में फेपड़ों के रोग, हरीदे रोग, शिर्गे रोगों की परविर्ती देखी जा सकती है। दोस्तो पतले नाखून स्वास्ते की दुरबलता सरीरिक कमजोरी का संकेत देते हैं और इसके अलावा नाखूनों के आसपास बार बार सूजन आना हमें इस बात का संकेत देता है कि डाइपटीज का रोग आपको लग चुका है या फिर लगने वाला है उपर की और मुड़े होए नाखूनों से हमें हस्तमा, हार्ट अटेक या फिर कैंसर जैसे रोगों के संकेत मिलते हैं अगर नाखूनों का आकार चमज के जैसा हो गया हो तो यह एनीमिया का संकेत हो सकता है दोस्तो हस्त रेकाओं की तरह हमारे नाखूनों के निसान भी बदलते रहते हैं दृड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोलें वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को नमस्ते जैहिं